कभी ना कभी हम सबके मन में ये सवाल ज़रूर उठा है कि आखिर हमारी ज़िंदगी का मकसद क्या है। हो सकता है आपने ये भी सोचा हो कि कैसे कुछ लोग अपनी ज़िंदगी में खुशियाँ ढूँढने और उसे बनाए रखने में कामयाब होते हैं। हो सकता है आपने सोसाइटी में मौजूद प्रॉब्लम्स के बारे में खूब सोचा हो और कुछ सोल्यूशन भी निकालने की कोशिश की हो। इस समरी में आप ऐसे ही कुछ बुनियादी सवालों के जवाब पाएंगे। हालांकि यहाँ पर आपको कोई आसान जवाब नहीं मिलेंगे। आगे चलकर इस समरी में आप जो कुछ जाने, हो सकता है वो आपको प्रोवोक कर दे। मिसाल के तौर पर सस्टेन्ड हैप्पीनेस नाम की कोई चीज होती ही ना हो तो, जिंदगी के मकसद की तलाश करना चीजों को समझने का गलत तरीका हो तो। आगे आप जो भी जानेंगे वो आपकी पहले से बनी सोच को चैलेंज करने के साथ ही आपको इंस्पायर भी करेगा। इस समरी में आप जानेंगे कि आपके कल्चर की कंडीशन ने आप पर क्या असर डाला है, क्यों रेवोल्यूशन से कुछ नहीं बदलेगा और इंटेलेक्ट और इंटेलिजेंस में क्या फर्क है। तो चलिए शुरू करते हैं। आपकी कंडीशन की वजह से आप चीज़ों को वैसे नहीं देख पाते जैसी असल में वो हैं। कुछ पल के लिए ठहरिए और सोचिए आप इस दुनिया को कैसे समझते हैं या क्या समझते हैं। मिसाल के तौर पर लव या प्यार को ही ले लीजिए। जब से आप पैदा हुए हैं आपने इस शब्द के बारे में जाना है और इसी जानकारी की वजह से लव को लेकर आपकी एक सोच डेवलप हुई है। हो सकता है लव शब्द सुनते ही आपके मन में एक हैप्पी कपल और उनकी वेडिंग का ख्याल आ जाता हो, या फिर ढेर सारे फूलों का सरप्राइज गिफ्ट के तौर पर मिलना ही आप लव समझते हो। चाहे जो भी हो, आप लव को अपने सोशल, इकोनॉमिक, कल्चरल बैकग्राउंड पर डिपेंडेंट एक कंडीशन के तहत ही देखते हैं। इससे पता चलता है कि लव को लेकर आपकी समझ बहुत छोटी है और इसका जो एक कॉम्प्लेक्स कॉन्सेप्ट है आप उसके बारे में नहीं जानते। जब आपकी पहली वाली जानकारियां आपके सामने कंडीशन रख देती हैं कि हाँ दुनिया ऐसी ही है, तो आप दुनिया को इसकी हकीकत और कॉम्प्लेक्सिटी के साथ नहीं समझ पाते। जिंदगी कभी भी एक जैसी नहीं होती है, लेकिन दुनिया को लेकर आपकी खास सोच की वजह से आप समझते हैं कि लाइफ फिक्स्ड है। आपका दिमाग आपके कल्चरल बैकग्राउंड और बिलीफ सिस्टम से बंधा हुआ है। ये जानने के लिए कि ज़िंदगी हकीकत में कैसी है, इसके उतार चढ़ाव को समझने के लिए आपको अपना जहन और नज़रिया बदलना होगा। अगर आप खुद को ज़िंदगी के बदलते हुए नेचर से नहीं जोड़ेंगे तो पूरी तस्वीर कभी नहीं देख पाएंगे। बस अपने बनाए हुए छोटे से दायरे में भंस कर रह जाएंगे। मिसाल के तौर पर अगर आप किसी फूल को खिलते और फिर मुरझाते हुए देखते हैं तो इसे लेकर हर दिन आपकी सोच बदलती रहेगी। ईमानदारी से एनालिसिस किया जाए तो एकदम वैसी ही जिंदगी है। इसके बारे में कोई एक सोच लंबे वक्त तक नहीं चल सकती। इसे बहुत तवज्जो देने की ज़रूरत है।
जिंदगी को और इसकी सच्चाई को समझने के लिए आपको उन सभी थ्योरीज और सिस्टम को नज़रअंदाज करना होगा जो ज़िंदगी को पूरी तरह से समझने का दावा करते हैं। ये काम थोड़ा मुश्किल हो सकता है, ख़ासतौर पर तब जब आप अपनी पहचान को एक सोशलिस्ट, कैपिटलिस्ट, क्रिश्चियन या हिंदू के तौर पर समेट लेते हों। अगर आप किसी रिलीजन या आइडियोलॉजी को फॉलो करते हैं तो आप किसी भी सिचुएशन को दुनिया को लेकर अपने नज़रिए में फिट करने की कोशिश करेंगे, चाहे वो सिचुएशन आपके बिलीफ सिस्टम से पूरी तरह अलग ही क्यों ना हो। तो आप अपने आप को दुनिया से कैसे जोड़ेंगे? आपको ये चीज़ नोटिस करनी होगी कि आपका दिमाग किस तरफ जाता है। आपको इसके काम करने का तरीका ऑब्जर्व करना होगा, जैसे आप कहीं दूर से देखकर ऑब्जर्व कर रहे हो। तभी आप समझ पाएंगे कि कैसे आपकी कंडीशन दुनिया को लेकर आपके नज़रियों को लिमिटेड कर देती हैं। इसी तरीके से ही आप अपने आप को और दुनिया के साथ अपने रिश्ते को समझना शुरू कर देंगे। और यही ज़िंदगी की तरफ हर रोज़ बदलती और बढ़ती प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने का पहला स्टेप है। दुनिया को बदलने से पहले खुद को बदलना होगा। एक रेवोल्यूशन के बारे में सोच कर देखिए। इनजस्टिस के खिलाफ लड़ने की बात से इंस्पायर होकर लोग अपने ऊपर जुल्म ढा रहे सिस्टम के खिलाफ इकट्ठे हो जाते हैं। वो एक जनरल स्ट्राइक प्लान करते हैं और सब कुछ रोक देते हैं। वो अपनी सरकार और सरकार के साथ काम कर रहे लोगों को उखाड़ फेंकते हैं। वो एक ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन पेश करते हैं जिसमें ट्रांसपेरेंसी लाने, कमज़ोर तबके को आगे लाने और वायलेंट कॉन्फ्लिक्ट ख़त्म करने का दावा किया जाता है। जब लोग दुनिया बदलो सुनते हैं तो उनके ध्यान में कुछ ऐसी तस्वीरें आ जाती हैं। ऑथर कहते हैं, अगर हम ऐसी किसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं तो हालात कभी नहीं बदलेंगे। हम ये बात पहले से ही जान चुके हैं कि अगर हम बड़े-बड़े आइडियाज़ और पिछली कहानियों के आधार पर दुनिया को समझाने की कोशिश करते हैं तो हम इसे साफ तौर पर कभी नहीं समझ पाएंगे। ये हमें किसी भी तरह के पॉजिटिव चेंज लाने से भी रोक सकता है। अगर हम दुनिया को बेहतर बनाने के लिए किसी रेवोल्यूशन, स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन का इंतज़ार कर रहे हैं तो हम हकीकत नहीं समझ पा रहे हैं। हकीकत ये है कि बदलाव हमारे अंदर से आता है, बाहर से नहीं। इस दुनिया में बहुत सारे लोग एक दूसरे से मिलजुल रहे हैं। हमारी दिक्कतें कोई हमारी दिक्कतें कोई बहुत बड़े पॉलिटिकल या रिलीजियस लेवल से नहीं, बल्कि इन्हीं छोटे-छोटे मसलों से शुरू होती हैं। हमारी दिक्कतों की वजह फासिज्म, कैपिटलिज्म या रिलीजन नहीं, बल्कि हमारे दिमाग का सही से काम ना करना है। चाहे हम इकोनॉमिक इनइक्वालिटी की बात करें, जंगों की बात करें या फिर साइकोलॉजिकल बीमारियों की, प्रॉब्लम्स की असल वजह हम खुद हैं।
ऑथर के मुताबिक सबसे बड़ी प्रॉब्लम हमारी अपनी बनावट है, जो हमें दुनिया में चल रही हर चीज़ के खिलाफ खड़ी कर देती है। एक इंसान के तौर पर हमें पावर, पोजीशन और तरह तरह के इन्फ्लुएंस की ख्वाहिश होती है, जो हमारे आसपास प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं। अपने खुद के फ़ायदे के लिए हम सारी चीज़ें बर्बाद करते हैं। ऑथर का मानना है कि हमें मैं वाली फीलिंग से बाहर निकलकर आगे बढ़ना चाहिए, लेकिन सिर्फ इसके बारे में बहुत ज़्यादा सोचकर अपने आप को इस ईगोइस्टिक प्रॉब्लम से बाहर नहीं निकाला जा सकता। इसके लिए जो काम खास तौर पर करने की ज़रूरत है वो ये है कि अपने दिमाग के काम करने के तरीके को ऑब्जर्व कीजिए। उसके बाद सिर्फ अपने आप को अच्छे से समझकर आप ये बात जान सकेंगे कि कब अपने ईगो की वजह से आप गलत काम या दूसरों को नुकसान पहुंचाने वाला काम करते या कर रहे हैं। खुशियां बहुत कम वक्त के लिए आती हैं। जितनी जल्दी हम ये समझ लेंगे उतने ही खुशहाल रहेंगे। खुशियां एक ऐसी चीज़ है जिसकी तलाश में हम में से हर शख्स घूम रहा है। आखिरकार खुशियों की तलाश ही तो ज़िंदगी का मकसद है। चाहे वो प्यार, करियर या फैमिली, किसी भी ज़रिए से मिले, खुशी इकलौती ऐसी चीज़ है जिसके लिए हम सब कुछ करते हैं। यहाँ पर दिक्कत यह है कि वो खुशियाँ ढूंढना मुश्किल है जो ठहरे, और जब हम इसकी तलाश कर रहे होते हैं तो ऐसा लगता है ये कहीं छिपी हुई है। खुशियों को ढूंढने और उन्हें अपने काबू में करने का तरीका क्या है? जब हम बच्चे होते हैं तो हमें बहुत छोटी-छोटी चीज़ों में और बहुत आसानी से खुशियाँ मिल जाती हैं। हम बिना कोशिश किए ही खुश रहते हैं। खेलने, दौड़ने, स्विमिंग करने और नेचर से मिलने वाले अलग-अलग एहसासों में हमें खुशियाँ महसूस होती हैं। जैसे-जैसे हम बड़े होते हैं, ऐसी वक्ती खुशियों को जी पाना हमारे लिए मुश्किल हो जाता है। इसलिए खुशियाँ हासिल करने के लिए हम कॉम्प्लेक्स तरीका अपनाते हैं। हमें लगता है कि पावर, रुतबा, पैसा हासिल करने से हमें वही खुशियाँ मिलेंगी। प्रॉब्लम यह है कि हमें जैसे ही वो चीज़ मिलती है जिसे हम पाने की कोशिश कर रहे थे, उसके मिलते ही हमें उसे खो देने का डर सताने लगता है। चाहे वो परफेक्ट पार्टनर हो, खूबसूरत घर हो या किसी बड़ी कंपनी में बढ़िया सी नौकरी। आप किसी के प्यार में पड़ते वक्त बहुत खूबसूरत महसूस करते हैं, लेकिन उसके बाद उस प्यार के ख़त्म हो जाने या उस पर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हो जाने का डर सताने लगता है। जो चीज़ बहुत सिंपल और खूबसूरत थी वो नाराज़गी और डर के एक मिक्सचर में बदल जाती है। जैसे जैसे हम बड़े होते हैं, खुशियों को पाने की चाहत बद्दुआ में तब्दील होने लगती है। जब हम खुशियों की तलाश करते हैं तो उसमें एक तरह की सिक्योरिटी भी तलाश होती है, जैसे कोई हमें हमेशा अपनी बाहों में थामे रहे। हम हमेशा साइकोलॉजिकली बेहतर और सेफ महसूस करना चाहते हैं और इसकी तलाश हम दूसरों के साथ अपने रिश्ते में करते, शादी, फैमिली और दोस्ती के ज़रिए। लेकिन ज़िंदगी की हकीकत ये है कि इसमें किसी भी तरह की लंबे वक्त तक ठहरने वाली सिक्योरिटी नहीं है।
जिंदगी हवा की तरह बदलती है और हम असल में अकेले ही होते हैं। यहाँ तक कि हमारे पेरेंट्स, पार्टनर और बहुत करीबी दोस्त भी वो सिक्योरिटी हमें नहीं दे सकते, क्योंकि वो भी इस दुनिया में अकेले ही हैं। तो इसका इलाज क्या है? ऑथर का मानना है कि इस निराशा से बचने का इकलौता तरीका ये है कि हम ऐसी किसी खुशी की तलाश छोड़ दें जो लंबे वक्त तक ठहरे। इसका मतलब अपनी उस पहचान से, अपनी उस वजूद से बाहर निकलना है जिसका मकसद ही खुशियां इकट्ठा करना है। अगर आप अपना हर पल इस हकीकत की रोशनी में गुजारते हैं कि कुछ भी परमानेंट नहीं है, यहाँ तक कि खुशियां भी नहीं, तभी आप असल में खुश रह पाएंगे। इंटेलेक्ट और इंटेलिजेंस में फ़र्क होता है। इंटेलेक्ट का क्या मतलब होता है? ये शब्द सुनते ही हमारे मन में कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम सॉल्व करते हुए साइंटिस्ट की तस्वीर और ए ग्रेड के स्टूडेंट्स का ख्याल आता है। इंटेलेक्ट का मतलब एक तरह की एनालिटिकल और डिटेक्टिव थिंकिंग होता है। इसका मतलब ऐसी कोई चीज़ भी होती है जिसे किसी डायरेक्शन में ट्रेन किया जा सके। असल में मॉडर्न एजुकेशन सिर्फ यही काम करती है। मिसाल के तौर पर एजुकेशन के जरिए किसी दिमाग को मैथमेटिक्स, फिजिक्स या इकोनॉमिक्स में ट्रेन करके शार्प नहीं कर सकते। हालांकि ऑथर का मानना है अगर आप सिर्फ अपने इंटेलेक्ट का इस्तेमाल करते हैं तो इस दुनिया को पूरी तरीके से नहीं समझ पाएंगे। इस दुनिया को पूरी तरीके से समझने के लिए आपको अपने इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करना होगा। अगर इंटेलेक्ट और इंटेलिजेंस एक ही चीज़ नहीं है तो आखिर इंटेलिजेंस का क्या मतलब है? इसका मतलब फील करने के साथ साथ उसके पीछे के लॉजिक का भी इल्म होना है। फीलिंग और रीजन के साथ सुकून से बसर करना है। दुनिया को लेकर एकेडमिक अंडरस्टैंडिंग पूरी तरह से इंटेलिजेंस का इस्तेमाल नहीं करती, क्योंकि ये फीलिंग को नज़रअंदाज करती है। तो आप सिर्फ इंटेलेक्ट के बजाय अपने इंटेलिजेंस का भी इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं? ऑथर का मानना है कि सबसे पहले आपको अपने दिमाग को शांत करना होगा। आप तभी कोई चीज़ समझ पाएंगे, चाहे वो कोई इंसान हो, पेंटिंग हो या शहर, जब आपका दिमाग और ख्याल शांत होंगे। अगर आप बिजी माइंड के साथ चीज़ों को समझने और उसके पीछे की वजह जानने की कोशिश करेंगे तो आप पूरी तरह से कुछ भी नहीं समझ पाएंगे। सच तभी सामने आता है जब आप इसे कंट्रोल करने की कोशिश नहीं करते। ये बहुत गहरा होता है और इसे पकड़ा नहीं जा सकता। अगर आपके अंदर कुछ ऐसा मौजूद है जो लगातार आपको दुनिया के बारे में बताता रहता है तो आप कभी भी कुछ भी पूरी तरह से नहीं समझ पाएंगे। तो आप उफान मारते अपने ख्यालों से कैसे बच सकते हैं? ये नामुमकिन है।
ऐसा तभी मुमकिन है जब आप अपने दिमाग को बहुत गहराई से समझ लेंगे। आपको ये समझना होगा कि आपका इंटेलेक्ट आपकी एजुकेशन और आपके बैकग्राउंड की वजह से जो कंडीशन क्रिएट हुई है उसका एक प्रोडक्ट है, ना कि ऐसी कोई क्वालिटी जो आपको सच दिखाएगा। इन सभी कंडीशन की वजह से आप चीज़ों को वैसे ही समझते हैं और एनालाइज करते हैं जैसा आप करते आ रहे हैं। जब आप इस सच को जान लेंगे तो आप अपने इंटेलेक्ट और जिस चीज़ को समझने की कोशिश कर रहे हैं उसके बीच कुछ डिस्टेंस क्रिएट कर पाएंगे और हो सकता है पहली बार आप किसी चीज़ की सच्चाई को समझ सकें। जब आप बोरियत महसूस कर रहे हो तो आपको इससे पीछा छुड़ाने के बजाय अपने आप को इस बोरियत में खो देना चाहिए। आप बोर हो गए हैं, आप एकदम मुरझाया हुआ महसूस कर रहे हैं और कुछ भी करने की वजह नहीं है। आप क्या करेंगे? आप मूवी का इंतजाम करते हैं, जॉगिंग पर जाने की कोशिश करते हैं या अपने किसी फ्रेंड को कॉल करके पूछते हैं कि क्या वो आपके साथ एक ड्रिंक के लिए चलेगा। लेकिन अगर आप अपनी ज़िंदगी से ही बोर हो गए हैं तो आपको अपनी ज़िंदगी में ही कुछ नज़र नहीं आता तो आप इसे बदलने के लिए नई जॉब ढूंढते हैं, कहीं दूर घूमने जाते हैं, बेसिकली जल्द से जल्द उस बोरियत से बाहर निकलना चाहते हैं। लेकिन अगर मैं कहूँ कि ऐसा करके आप गलत करते हैं तो क्या पता ये बोरियत आपको आपकी पहचान और वजूद के बारे में कोई बुनियादी बातें बताने की कोशिश कर रही हो। अगर ऐसा है तो आपको इसका सामना करना चाहिए और इससे अपने बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानने की कोशिश करनी चाहिए। अगर आप बोर हो रहे हैं तो बेहतर यही है कि इससे बाहर निकलने के बजाय आप इसे समझने की कोशिश करें। इसके अलावा अगर आप कुछ करते हैं तो वो फिर से बोरियत से निकलने की एक कोशिश होगी, जो कि डिस्ट्रैक्शन से ज़्यादा और कुछ नहीं। और क्या अपने आप को डिस्ट्रैक्ट करने के लिए कुछ करना उस काम की वजह के लिए काफ़ी है, ख़ास तौर पर कोई बड़ा काम जैसे कि पॉलिटिकली एक्टिव होना या अपना करियर बदलना? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। इस तरह से बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। इसलिए कुछ पल के लिए ठहरिए और उस बोरियत को महसूस कीजिए। इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। उसके बाद अपने आप को अंदर से खंगालने की कोशिश कीजिए और पूछिए कि आखिर मैं बोर क्यों हूं। अक्सर सच यही होता है कि हम खुद से ही अपने आप को एकदम मुरझा देते हैं। बहुत सारे काम करके या किसी और वजह से अपने आप को थका देते हैं। उसके बाद जब आप ये चीज़ समझ लेते हैं तो भी भागने की कोशिश करने की बजाय बैठकर उसको महसूस कीजिए। अपने आप को थका हुआ और अनइंटरेस्टेड महसूस होने दीजिए। ऐसा करके आप उन फीलिंग्स के साथ जीना सीख जाएंगे और फिर वो सिर्फ एक फीलिंग ही रह जाएगी, ना कि ऐसी कोई चीज़ जो आपको कुछ अलग करने पर मजबूर करे। अगर आप अपनी बोरियत को फेस करके इसे एक्सेप्ट कर लेते हैं तो आप इससे पीछा भी छुड़ा सकते हैं, क्योंकि जैसे ही आप इस फीलिंग को इसकी हकीकत के साथ एक्सेप्ट करते हैं तो आप ठीक होना शुरू हो जाते हैं।
अगर आप ऐसा नहीं कर पाते तो आप भटकते ही रह जाएंगे। आपको ये समझना होगा कि बोरियत से भागने के लिए तरह-तरह की चीज़ करने की कोशिश और ज़्यादा बोरियत क्रिएट करती है। एक बार आप कुछ हासिल कर लेते हैं, चाहे कोई इंटरेस्टिंग इंसान, कोई नौकरी या फिर बहुत सारा पैसा, उसे हासिल करने के बाद आप उससे बोर ही हो जाएंगे और इस बात को समझकर आप अपने आप में ही कंफर्टेबली जी सकते हैं। जिंदगी का मकसद खुद जिंदगी ही है। जिंदगी का मकसद क्या है? ये सवाल लोग सदियों से अपने आप से पूछते आए हैं। बहुत सारे फिलोसोफर, रिलीजियस लीडर और अलग-अलग ग्रुप के गुरुज ने संतोषजनक जवाब देने की कोशिश की है। बहुत सारे आम लोगों ने भी इस सवाल के जवाब की तलाश में खूब माथापच्ची की है। शायद आप भी अपने आप से यही सवाल कर रहे हों। ऑथर के मुताबिक ऐसे क्वेश्चन के साथ शुरुआत करना ही गलत है। हम सोचते हैं कि थिंकर्स और कामयाब लोगों को फॉलो करके हम जिंदगी का मकसद जान सकेंगे। हम अपनी जिंदगी को शेप और मकसद देने के लिए हमसे पहले आए लोगों और अपने कल्चरल ट्रेडिशन की तरफ देखते हैं। हमारे दिमाग में जिंदगी जीने के बहुत सारे एग्जाम्पल भरे हुए हैं जिसे हम अपनी जिंदगी के लिए मॉडल के तौर पर देखते हैं। हम ये सब इसलिए करते हैं क्योंकि हमें हमारी जिंदगी के लिए किसी रोड मैप की तलाश होती है। हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर पर्पसफुल लाइफ होती कैसे है। लेकिन जब हम पर्पसफुल लाइफ के एग्जाम्पल ढूंढने में बिजी रहते हैं तो हम इसकी हकीकत को पहचानने से चूक जाते हैं। जिंदगी हमारी पर्सनल होती है और हर किसी की जिंदगी अलग होती है। इस मामले में ऐसी कोई अथॉरिटी है ही नहीं जो पर्पसफुल जिंदगी समझने में आपकी मदद कर सके। अगर आप जिंदगी को लेकर किसी जस्टिफिकेशन की तलाश में रहते हैं तो आप उन चीजों से चूक जाते हैं जो पहले से ही एक्स्ट्रॉर्डनरी हैं। जब आप अपने आप से जिंदगी के मकसद का सवाल करते हैं तो ऐसा महसूस होता है कि आपकी जिंदगी पहले से ही बहुत डल और रिपीटेटिव है। मिसाल के तौर पर अगर आपको ऐसा लगता है कि जिंदगी का मकसद ऊपर वाले की तलाश करना या फिर कामयाब होना है, तो मुमकिन है कि आपकी नज़र में जिंदगी कोई ऐसी चीज़ है जिसे एक्सेप्ट और अप्रिशिएट करने की बजाय आप इससे भागने की कोशिश कर रहे हैं। जिंदगी को कई तरह के मकसद से भरा हुआ समझने के बजाय उस चीज़ पर ध्यान दीजिए जो फिलहाल आपकी नज़र के सामने है। अगर आप अपनी जिंदगी को बहुत करीब से देखते हैं और आपको इसमें कुछ गलत नजर आता है तो इसके पीछे की वजह जानना आपका फर्ज है। अपनी तकलीफ, कंफ्यूजन जैसी फीलिंग का सामना करके ही आप अपने मकसद की तलाश की ख्वाहिश से आगे बढ़ पाएंगे। जिंदगी अपने आप में ही बहुत खास और गहरी है। जिंदगी अपने आप में ही काफी है।
कुल मिलाकर दुनिया को बदलने के लिए आपको खुद से शुरुआत करनी होगी। कोई भी रेवोल्यूशन या पॉलिटिकल थ्योरी आपके आसपास मौजूद दिक्कतों को नहीं सुलझा सकती। आपको समझना होगा कि जिस तरीके से आपने अपना नजरिया बना रखा है, उसी वजह से आप दुनिया को क्लियरली नहीं देख पा रहे हैं। इसका मतलब है बुनियाद चीजों के बारे में आपके मन में पहले से ही एक सोच मौजूद है, जैसे कि जिंदगी में खुशियों की अहमियत और साइकोलॉजिकल सिक्योरिटी। और अगर आप पहले से ही मौजूद सोच से आगे बढ़कर नहीं देखेंगे तो आपको निराशा ही हाथ लगेगी। कुल मिलाकर जिंदगी अपने आप में ही काफी है। इसका मकसद ढूंढने की कोशिश एक गलत कदम है। क्या करें? अपने दिमाग के सोचने के तरीके को ऑब्जर्व कीजिए और दुनिया को लेकर अपने दिमाग में पहले से फिक्स्ड सोच को नोट कीजिए। अगली बार जब आपके जहन में किसी चीज को लेकर बहुत पैशनेट ओपिनियन हो, चाहे वो पॉलिटिकल हो या पर्सनल हो, जरा ठहरिए। उसके बाद जरा सा सोचने की कोशिश कीजिए कि आखिर आपके मन में उस पर्टिकुलर चीज को लेकर ऐसा ख्याल आया कहाँ से? आपके मामले में ऐसा क्या है जो आपके इस ओपिनियन की वजह बना? ये कल्चरल या इकोनॉमिक बैकग्राउंड, नेशनैलिटी या सेक्स ओरिएंटेशन कुछ भी हो सकता है। क्या ये चीजें आपको अपने ओपिनियन के बारे में एक बार फिर से सोचने के लिए एनकरेज करती हैं? क्या आप सिक्के का दूसरा पहलू देख पा रहे हैं? हो सकता है आप गलत भी हों।